Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम एक नाश्ता तैयार करने वाले हैं जो कि एकदम कम तेल में बनेगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा और टेस्टी भी रहेगा और बहुत जल्दी बन भी जाएगा। बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। तो चलो बनाते हैं। तो आज के नाश्ते के लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है आलू। ये एक कच्चा आलू लिया हुआ है, इसे मैंने छील लिया है। अभी इसे मैं ग्रेट कर रही हूँ। तो इसे मैं डायरेक्टली पानी में ही ग्रेट कर लेती हूँ ताकि ये काला ना पड़े। ये देखो, यहाँ पे मेरा आलू ग्रेट हो चुका है। अभी ये आलू को मैं दो तीन पानी से अच्छे से धो के ला लेती हूँ। ये देखो, यहाँ पे मैंने आलू को पूरा धो लिया है और उसमें से पूरा पानी निकाल लिया है। अभी उसी आलू में मैंने एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिया है। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ दो तीन हरी मिर्च बारीक काट कर। ये बारीक कटा हुआ एक प्याज है, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई थोड़ी सी धनिया। अभी और हम इसमें मिला रहे हैं दही। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी दही लिया हुआ है, जो कि मैंने इसमें डाल दिया है। ये यहाँ पे ज़्यादा खट्टा दही यूज़ नहीं करना है। इसे मैं अभी अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, पूरे इंग्रेडिएंट को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अभी इसके बाद इसमें डाल रही हूँ अजवाइन। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच अजवाइन हाथ में क्रश कर कर डाल दी है। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ तिल। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच तिल डाल रही हूँ, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। और अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। अभी इसे इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पूरे इंग्रेडिएंट को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये नाश्ता। अभी ये इंग्रेडिएंट अच्छे से इसमें मिक्स हो चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे बेसन। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच बेसन। इसके साथ ही इसमें डालूँगी एक बाउल सूजी। इसे मैं अभी मिक्स कर लेती हूँ।
इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। पहले इसे बिना पानी के ही हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखो, अभी मैं इसमें डाल रही हूँ पानी तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करते हैं ताकि हमारा जो मिश्रण है वो ज़्यादा पतला ना बने। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक बैटर तैयार कर लेते हैं। ऐसे ही हम इसे मिक्स करते जाएंगे। ये देखो, अभी पूरा मिश्रण हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। एकदम परफेक्ट ऐसे ये बैटर तैयार हो चुका है। अभी इसे मैं 10 मिनट ऐसे ही ढककर रख देती हूँ ताकि सूजी भीग जाए। 10 मिनट के बाद ये बैटर थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। ये देखो, सूजी अच्छे से भीग चुकी है, ये बैटर थोड़ा सा और गाढ़ा हो चुका है। अभी हमें इसे पकाना है, तो इसके पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक पाउच इनो और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे एक्टिवेट कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इनो पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी हमें इसे पकाना है, तो उसके लिए गैस पर मैंने एक appe पैन रखा हुआ है और उसमें डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा तेल। एकदम थोड़ा सा ही तेल लगता है इस नाश्ते में। पूरे appe पैन में मैंने तेल डाल दिया है और अभी इसे मैं ब्रश से ग्रेस कर लेती हूँ ताकि तेल पूरे appe पैन में अच्छे से लग जाए। अभी जो बैटर हमने तैयार करके रखा हुआ था वो बैटर एक एक चम्मच मैं इसमें डाल देती हूँ। ये देखो, ऐसे थोड़ा सा कम ही डाल डालना इसमें, क्योंकि ये फूल जाते हैं पकने के बाद, इसलिए हमें इसमें कम कम ही भरना है। ऐसे ही पूरे appe पैन को हम भर देंगे। देखो, पूरा appe पैन मैंने यहाँ पे भर दिया है। अभी इसे ढककर चार पाँच मिनट हम पकने देते हैं। चार पाँच मिनट में ये नीचे से पक जाएगा। ये देखो, नीचे से कड़क होना चालू हो गया है। तो अभी इसे हम पलटी कर देंगे। तो सारे appe मैं ऐसे ही पलटी कर लेती हूँ। देखो, सारे appe नीचे से कड़क होने चालू हो गए हैं। तो अभी हम पूरे appe को पलटी कर देते हैं। ये देखो, ये appe दोनों तरफ से अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखो, मैंने appe को निकाल लिया है। आप चाहे तो ये appe ऐसे ही किसी चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हो, लेकिन मुझे इस appe को और भी ज़्यादा चटपटा बनाना है। तो उसके लिए मैंने एक पैन गैस पर रख दिया है और उसमें डाल दिया है एक चम्मच तेल।
इसके साथ ही मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच राई दाना, आधा चम्मच जीरा और ये आठ दस करी लीव्स है, ये भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। इसे अभी मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसे चटपटा स्वाद लाने के लिए इसमें मिलाएँगे एक चटनी। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शेजवान चटनी। यहाँ पे मैं दो चम्मच शेजवान चटनी डाल रही हूँ। इससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगेगा और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो ये चटनी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पानी में। अब ये जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए, तब हमने जो appe तैयार करके रखे हुए हैं, वो appe अब हम इसमें डाल देते हैं। सारे appe मैं इसमें डाल दे रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि जो मसाला है शेजवान चटनी का, वो पूरे appe में अच्छे से लग जाए। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम। ये देखो, ऐसे ही इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा चटपटा नाश्ता बनता है ये। हमारे घर में सभी को बहुत पसंद आता है। ये देखो, पूरे appe अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। ये देखो, पूरे appe पे मसाला अच्छे से लग चुका है। बहुत ही मस्त दिख रहे हैं और खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रही है। अभी हम इसमें ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया, जिससे कि नाश्ते की टेस्ट और भी बढ़ जाएगी। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो ये बन गया हमारा आज का चटपटा और टेस्टी नाश्ता। देखो कितना मस्त दिख रहा है। अभी मैं ये सारा नाश्ता प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये बन गया आज का चटपटा और टेस्टी नाश्ता। देखो कितना मस्त दिख रहा है। ये देखो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, एकदम मस्त चटपटा सा लगता है। घर में अगर मेहमान आ जाए और उनके लिए कुछ जल्दी से बनाना हो तो उसके लिए ये नाश्ता बहुत ही अच्छा है। चाहे तो आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो आप भी इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.